रासायनिक साम्यावस्था पर सांद्रता के प्रभाव का अध्ययन करते समय हमने एक साम्यावस्था देखी थी जिसमें कि फेरिक आयन थायोसाइनेट आयन के साथ क्रिया करते हैं और एक कॉम्प्लेक्स आयन का निर्माण करते हैं। इस प्रकार की साम्यावस्था में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभिकारक की ओर तथा उत्पाद की ओर सभी के सभी आयनिक अवस्था में हैं। यानी कि ये एक उदाहरण ऐसा है जिसमें कि आयन साम्यावस्था में भाग ले रहे हैं। तो इस प्रकार की साम्यावस्था को जिसमें कि आयन भाग लेते हैं उसे हम आयनिक साम्यावस्था कहते हैं। और हम बता दें क्योंकि जो आयनन की क्रिया है वह हमेशा गलित अवस्था में या फिर विलयन अवस्था में होती है, तो इस प्रकार की साम्यावस्था को हम विलयन में आयनिक साम्यावस्था कहेंगे। तो इस प्रकार रासायनिक साम्यावस्था के अंतर्गत अब हम विलयन में आयनिक साम्यावस्था के विषय में अध्ययन करेंगे। आपको याद होगा कक्षा दसवीं में हमने एक क्रियाकलाप किया था जिसमें हमने दो बीकर लिए थे। एक बीकर में हमने नमक का संतृप्त विलयन लिया था और दूसरे में हमने शक्कर का संतृप्त विलयन लिया था। और जब इन दोनों विलयनों पर हमने अलग-अलग इलेक्ट्रोड लगाकर इनमें विद्युत धारा प्रवाहित की थी और यह देखा था कि किसमें विद्युत धारा का चालन हो रहा है, तो हमने ये पाया था कि जो नमक का विलयन था उसमें विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा था, क्योंकि परिपथ में जो हमने लाइट डाल लगाई हुई थी वह जल उठी थी। जबकि जब हम शक्कर के विलयन में इलेक्ट्रोड लगाकर परिपथ को पूर्ण करते हैं और विद्युत धारा का प्रवाह बैटरी के द्वारा करते थे तो वहां पर लाइट नहीं जली थी। और इसलिए हमने यह निष्कर्ष निकाला था कि जो नमक का विलयन है वह विद्युत धारा का चालक है, यानी कि उसमें विद्युत धारा का प्रवाह हो पाता है। और वो इसलिए क्योंकि नमक को जब हम पानी में घोलते हैं, जब उसका विलयन बनाते हैं, तो नमक अपने आयनों में वियोजित हो जाता है, जबकि शक्कर का विलयन जब हम उसे पानी में घोलते हैं तो वह आयनों में नहीं वियोजित होता है और इसकी वजह से शक्कर के विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती। जबकि नमक के विलयन में, चूंकि नमक का विलयन हम इस प्रकार से इसे देख सकते हैं, जब नमक को पानी में घोला जाता है तो नमक चूंकि यह ठोस अवस्था में भी आयनों में उपस्थित होता है तो यह टूटकर Na plus या यह वियोजित होकर Na plus और Cl minus ion बना देता है।
और चूँकि ये आयन ही आवेश का एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवाह करने में सक्षम होते हैं और हम जानते हैं कि आवेशों का प्रवाह ही तो विद्युत धारा होती है और इसलिए चूँकि नमक के जलीय विलयन में आयन उपस्थित होते हैं जो कि विद्युत धारा या आवेश का प्रवाह कर पाते हैं, इसलिए नमक का जलीय विलयन विद्युत धारा का सुचालक होता है या विद्युत धारा को अपने में से प्रवाहित होने देता है, जबकि शक्कर का विलयन ऐसा नहीं होता, कर पाता। तो इस तरह से किसी भी पदार्थ के गलित अवस्था में अथवा उसकी जलीय विलयन में विद्युत धारा के प्रवाह होने या न होने के आधार पर, या हम ये कह सकते हैं कि विद्युत चालकता क्षमता के आधार पर सर्वप्रथम फैराडे ने विभिन्न पदार्थों को दो वर्गों में वर्गीकृत किया। एक वर्ग था जिसमें कि जिनकी ठोस गलित अवस्था में या फिर इनके जलीय विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह होता है, ऐसे पदार्थों को फैराडे के द्वारा विद्युत अपघट्य पदार्थ कहा गया। जबकि दूसरे प्रकार के पदार्थ जिनमें कि जिनके गलित अवस्था में अथवा जिनके जलीय विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता, उसे विद्युत अनपघट्य पदार्थ कहा गया। विद्युत अपघट्य पदार्थ के अंतर्गत यदि हम उदाहरण देखें तो इसमें सभी अम्ल, क्षार तथा लवण ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। दूसरी ओर यदि हम विद्युत अनपघट्य पदार्थों का उदाहरण लें तो इसमें आएँगे जैसे कि ग्लूकोज या सुक्रोज, शर्करा जिसे हम कहेंगे, और यूरिया, ये इसके अंतर्गत आते हैं। इसके बाद चूँकि हमने देखा कि अम्ल, क्षार और लवण सभी अपनी जलीय अवस्था में या जलीय विलयन में आयनों में टूट जाते हैं और विद्युत धारा का चालन करते हैं, लेकिन सभी की चालकता एक समान नहीं होती है, सभी की चालकता में अंतर पाया जाता है। इसके आधार पर विद्युत अपघट्य पदार्थों को फैराडे ने पुनः दो वर्गों में वर्गीकृत किया। उन्होंने बताया कि ऐसे पदार्थ जो कि जल में घोले जाने पर पूर्ण रूप से वियोजित हो जाते हैं, यानी कि जिनका शत प्रतिशत आयनन हो जाता है, ऐसे पदार्थों को, ऐसे अप, विद्युत अपघट्य पदार्थों को फैराडे के द्वारा प्रबल विद्युत अपघट्य कहा गया। जबकि ऐसे पदार्थ जो कि बहुत कम मात्रा में वियोजित होते हैं उन्हें दुर्बल विद्युत अपघट्य कहा गया। उदाहरण के लिए यदि हम सोडियम क्लोराइड को लें, जो जब सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन बनाया जाता है तो सोडियम क्लोराइड पूरी तरह से शत प्रतिशत सोडियम आयन तथा क्लोराइड आयनों में वियोजित हो जाते हैं। यानी कि जब इनका जलीय विलयन हम लेते हैं तो उसमें हमारे पास केवल सोडियम आयन और क्लोराइड आयन होते हैं, उसमें सोडियम क्लोराइड ठोस की मात्रा नहीं होती है। दूसरी ओर यहाँ पर हमने यदि एसिटिक एसिड का उदाहरण लें तो एसिटिक एसिड एक दुर्बल अम्ल होता है और जब हम इसका जलीय विलयन बनाते हैं तो इसका वियोजन, इसमें से प्रोटॉन का वियोजन बहुत ही कम होता है। यानी कि जब हम इसका जलीय विलयन लेते हैं तो इसमें हमारे पास कुछ मात्रा में, बहुत ही कम मात्रा में, क्योंकि इसका आयनन सिर्फ 5% होता है लगभग, तो यहाँ पर हमारे पास कुछ मात्रा में एसीटेट आयन होते हैं, कुछ मात्रा में H plus ion होते हैं। इसके अलावा बहुत सा एसिटिक एसिड जो अणु है वह बिना आयनित हुए उसी अवस्था में विलयन में प्राप्त होता है। और तो ऐसे पदार्थों के या ऐसे विद्युत अपघट्यों को हम दुर्बल विद्युत अपघट्य कहते हैं। तो इस तरह से हम प्रबल विद्युत अपघट्य तथा दुर्बल विद्युत अपघट्य के गुणों का अध्ययन कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास है प्रबल विद्युत अपघट्य तथा दुर्बल विद्युत अपघट्य। आइए जानते हैं इनके गुण क्या-क्या होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रबल विद्युत अपघट्य। प्रबल अप-, विद्युत अपघट्य जलीय विलयन में पूर्ण रूप से आयनित होते हैं या हम कह सकते हैं वियोजित होते हैं। दूसरी ओर जो दुर्बल विद्युत अपघट्य हैं वह जलीय विलयन में बहुत ही कम आयनित होते हैं। दूसरा, आयनन की मात्रा व वेग अधिक होता है। जो प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं उनकी आयनन की मात्रा यानी कि वियोजन की मात्रा या फिर इनका आयनन का वेग ये अधिक होता है, जबकि दुर्बल विद्युत अपघट्यों में इनकी आयनन की मात्रा तथा आयनन का वेग दोनों ही कम होता है। साथ ही साथ यहाँ पर हम कहें कि जो प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं उनकी प्रत्येक सांद्रता पर ये पूर्ण रूप से आयनित रहते हैं, 100% वियोजित रहते हैं, जबकि दुर्बल विद्युत अपघट्य की जो वियोजन होता है वह सभी सांद्रता पर अधिक नहीं होता है। ये सांद्रता के घटने पर इनकी वियोजन की मात्रा बढ़ जाती है। जबकि जो प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं इनकी सांद्रता, विलयन की सांद्रता बढ़ाई या विलयन की सांद्रता कम करने पर भी इनके वियोजन की मात्रा में कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि हमने पहले ही बताया कि यह पूरी तरह से किसी भी सांद्रता में जब इनको जल में घोला जाता है तो ये पूरी तरह से वियोजित रहते हैं। इसलिए यदि हम तनुता बढ़ाते हैं विलयन की तब भी इनकी वियोजन की मात्रा में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जबकि जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं इनमें यदि विलयन की तनुता बढ़ा दी जाए या सांद्रता घटा दी जाए तो इनकी वियोजन की मात्रा बढ़ जाती है।
चूँकि प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं तो यहाँ पर जो अणु है या उदासीन अणु है या हम कहें जो अवियोजित अणु होते हैं तथा आयनों के बीच साम्य स्थापित नहीं होता है। जैसे कि हम उदाहरण ले सकते हैं, मान लीजिए यहाँ पर सोडियम क्लोराइड है, जब हम इसे जल में घोलेंगे तो इसका वियोजन होगा आयनों में Na plus और Cl minus में। क्योंकि हमने ये भी कहा कि ये जो प्रबल विद्युत अपघट्य हैं इसलिए इनके वियोजन का जो वेग है काफ़ी अधिक होता है, इसलिए ये पूरी तरह से वियोजित होकर Na plus और Cl minus में टूट जाते हैं। यानी कि इनकी जो अभिक्रिया होती है उसमें अभिक्रिया की दिशा फॉरवर्ड दिशा की ओर होती है, एक ही दिशा में ये अभिक्रिया होती है। दूसरी ओर हाइड्रोजन साइनाइड यदि हम उदाहरण लेते हैं तो जब ये टूटेंगे तो H plus और Cl, C N minus बनाते हैं। अब यहाँ पर चूंकि इनका वियोजन धीरे-धीरे होता है तो एक निश्चित समय में विलयन में hydrogen H plus ion, C N minus ion तथा जो अवियोजित हाइड्रोजन साइनाइड है उसकी मात्रा भी होती है और इसी वजह से यहाँ पर अणु तथा आयनों के बीच साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। तो हम यह कह सकते हैं कि जो दुर्बल अम्ल या दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं उनके जलीय विलयन में साम्यावस्था स्थापित होती है, जबकि प्रबल विद्युत अपघट्यों में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। आइए अब प्रबल विद्युत अपघट्यों के कुछ उदाहरण लें। प्रबल विद्युत अपघट्यों के अंतर्गत हमने कहा कि प्र-, सारे प्रबल अम्ल, सारे प्रबल क्षार तथा सभी लवण आते हैं। प्रबल अम्लों के अंतर्गत हम उदाहरण ले सकते हैं जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl, sulphuric अम्ल H2SO4, nitric अम्ल HNO3, या फिर प्रबल क्षार का उदाहरण हम ले सकते हैं जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड आदि। इसके अलावा सभी लवण इसके अंतर्गत आते हैं। सभी लवण में हम यहाँ पर ले सकते हैं जैसे कि सोडियम क्लोराइड या सोडियम कार्बोनेट इसके अंतर्गत आते हैं। इसी तरह से जो दुर्बल विद्युत अपघट्य हैं उसके अंतर्गत हम उदाहरण ले सकते हैं जैसे कि दुर्बल अम्ल और दुर्बल क्षार। तो दुर्बल अम्ल यहाँ पर होगा जैसे कि हाइड्रोजन साइनाइड है, यहाँ पर कार्बोनिक अम्ल है, H2CO3 है, एसिटिक अम्ल है, CH3COOH है या फिर ऑक्सैलिक अम्ल, ये इसके अंतर्गत आते हैं। इसी तरह से दुर्बल क्षार के उदाहरण हम ले सकते हैं जैसे कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड है या फिर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है। तो इस तरह से हम सभी पदार्थों को सबसे पहले विद्युत अपघट्य तथा विद्युत अनअपघट्य पदार्थों में वियोजित करते हैं और उसके बाद हम विद्युत अपघट्य पदार्थों को पुनः प्रबल विद्युत अपघट्य तथा दुर्बल विद्युत अपघट्य में वियोजित करते हैं। तो इसके पश्चात तो आइए अब हम कुछ विद्युत अपघट्य पदार्थों यानी कि अम्ल, क्षार तथा लवण के गुणों के विषय में जानते हैं। आपने कक्षा दसवीं में अम्ल, क्षार और लवण के विषय में काफी कुछ सीखा है, जाना है।
उदाहरण के लिए यदि हम बात करें ये हमारे शरीर में, तो हम जानते हैं कि हमारे जो आमाशय है उसमें जो जठर रस का सिक्रेशन होता है, उस जठर रस में HCl पाया जाता है। और हम जानते हैं कि प्रतिदिन एक व्यक्ति के शरीर में लगभग एक से लेकर डेढ़ लीटर तक HCl का सिक्रेशन होता है। और हम जानते हैं कि HCl का हमारे पाचन तंत्र में बहुत अधिक महत्व है। भोजन के पाचन के साथ-साथ यह भोजन में उपस्थित विभिन्न प्रकार के जो हानिकारक जीवाणु हैं उनका भी विनाश कर देता है। इसी प्रकार बहुत सारे फलों और सब्जियों में भिन्न-भिन्न प्रकार के अम्ल पाए जाते हैं। जैसे कि हम जानते हैं विभिन्न प्रकार के जो साइट्रस फ्रूट्स होते हैं, नींबू है, संतरे हैं, इन सभी में साइट्रिक एसिड और साथ ही साथ एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है। इसी तरह से हम जानते हैं कि जो टमाटर और आंवला होता है उसमें ऑक्सैलिक एसिड पाया जाता है। सिरके में पाए जाने वाले एसिटिक एसिड से तो आप परिचित ही हैं। तो इस तरह से हम देखें कि हमारे चारों ओर भिन्न-भिन्न प्रकार के अम्ल पाए जाते हैं। और आप ये भी जानते हैं कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं तथा नीले लिटमस पेपर को लाल कर देते हैं। दूसरी ओर यदि हम क्षार की बात करें तो क्षार लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं और साथ ही साथ ये स्वाद में कड़वे होते हैं और तथा साबुनी यानी कि चिकने होते हैं। कुछ क्षारों के उदाहरण यदि हम लें तो सबसे जाना पहचाना आपका जो क्षार है वह है धावन सोडा यानी कि सोडियम कार्बोनेट। इसके अलावा आप घर में खाने का सोडा यानी कि सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का भी उपयोग करते हैं। इसके अलावा एंटासिड के रूप में आप मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का भी उपयोग करते हैं। तो इस तरह से भिन्न-भिन्न प्रकार के अम्ल और क्षारों का उपयोग हम करते हैं तथा इनके गुणों से भी परिचित हैं। अब हम ये भी जानते हैं कि जब एक अम्ल एक क्षार से क्रिया करता है तो लवण और जल बनाता है। तो इस तरह से हमें तीसरे प्रकार के विद्युत अपघट्य यानी कि लवण प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए यदि हम सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl से कराते हैं तो हमें प्राप्त होता है सोडियम क्लोराइड जो कि एक लवण है। इसी प्रकार और भी लवण हो सकते हैं जैसे कि सोडियम नाइट्रेट हो सकता है, बेरियम क्लोराइड हो सकता है और भिन्न-भिन्न प्रकार के लवण का उपयोग हम करते हैं। और सबसे ज़्यादा जो हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होने वाला लवण है वह है साधारण नमक यानी कि सोडियम क्लोराइड। तो इस तरह से अम्ल, क्षार तथा लवण सभी जब इन्हें हम जल में वियोजित करते हैं, जल में घोलते हैं, तो यह अपने आयनों में टूट जाते हैं और यह जो प्रक्रिया है इसके द्वारा ये आयनों की उपस्थिति के कारण ये आयनों का चालन करते हैं।
ये आयनन की क्रिया किस प्रकार से होती है या जो विद्युत अपघट्य पदार्थ हैं उनके वियोजन पर कौन-कौन सी चीज़ें प्रभावित हो करती हैं, इसे हम आर्हेनियस के विद्युत अपघटनी सिद्धांत के आधार पर समझ सकते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है आर्हेनियस का विद्युत अपघटनी वियोजन का सिद्धांत। इसके कुछ बिंदु हैं जो कि हमें विद्युत अपघटन या वियोजन से संबंधित जानकारी देते हैं। तो सबसे पहला बिंदु ये है कि कोई भी पदार्थ, जैसे कि जब हम इसे मान लीजिए हम सामान्य लेते हैं ए बी एक पदार्थ है जो कि ठोस अवस्था में है, जब इसे जल में घोला जाता है तो यह अपने आयनों ए प्लस और बी माइनस में वियोजित हो जाता है। यानी कि कोई भी विद्युत अपघट्य पदार्थ जब जल में घुलता है तो अपने घुलकर आवेशित आयनों में टूट जाता है और इन आवेशित आयनों को ही हम आयन कहते हैं। और इस तरह से इस प्रकार की जो यह घटना है, यानी कि एक उदासीन अणु का अपने आयनों में टूट जाना, यह आयनन कहलाता है। यहाँ पर हम एक और बात बता दें कि कुछ पदार्थ जैसे कि सोडियम क्लोराइड अपने ठोस अवस्था में भी वह आयनित अवस्था में ही रहते हैं। तो इस तरह से जब हम इन पदार्थों को जल में घोलते हैं तो ये आयनित नहीं होते, बल्कि ये आय, इनके जो आयन हैं वह केवल एक दूसरे से पृथक हो जाते हैं, मुक्त हो जाते हैं, जिससे हम वियोजन कहते हैं। तो इस प्रकार से हम कहें कि यदि उदासीन अणु है और जल में विलय करने पर अपने आयनों में टूटता है तो यह प्रक्रिया आयनन कहलाती है। जबकि कुछ पदार्थों के साथ जो कि अपने ठोस अवस्था में भी आयनित अवस्था में होते हैं, उनको जब हम जल में घोलते हैं तो उनके अपने आयनों में मुक्त होने की जो क्रिया है वह वियोजन कहलाती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो भी विद्युत अपघट्य पदार्थ होता है जल में विलय किए जाने पर अपने आयनों में टूट जाते हैं। इस प्रकार जो धनावेशित कण होते हैं उन्हें हम धनायन कहते हैं और जो ऋण आवेशित कण होते हैं उन्हें हम ऋण आयन कहते हैं। और जैसा कि हमने पहले भी बताया था कि जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं वहाँ पर उनकी जो आयनन की क्रिया होती है वह उत्क्रमणीय होती है, क्योंकि दुर्बल विद्युत अपघट्यों का वियोजन धीरे-धीरे होता है और इसलिए एक निश्चित समय पर या साम्यावस्था में हम कहें कि यहाँ पर वियोजित आयन तथा अवियोजित अणु दोनों ही उपस्थित रहते हैं, जो कि आपस में साम्यावस्था में होते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो दुर्बल विद्युत अपघट्य हैं उनकी जो अभिक्रिया होती है उत्क्रमणीय होती है और इस तरह से हम यहाँ पर उनके लिए द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम लगा सकते हैं। यानी कि हम जानते हैं कि यहाँ पर जो उसके आयनन स्थिरांक का मान ज्ञात कर सकते हैं और आयनन स्थिरांक यानी कि के ये बराबर होगा वियोजित आयनों यानी कि A plus और B minus के सांद्रताओं के गुणनफल का बटे होगा यहाँ पर अवियोजित ए बी आयन की या ए बी अणु की सांद्रता के बराबर होगा। यहाँ पर हम यदि एक दुर्बल विद्युत अपघट्य ले रहे हैं ए बी जो कि टूटकर ए प्लस और बी माइनस आयनों में विभक्त होता है, तो यहाँ पर इसके लिए आयनन स्थिरांक के का मान होगा ए पॉजिटिव की मोलर सांद्रता गुणित बी नेगेटिव की मोलर सांद्रता का बटे ए बी की मोलर सांद्रता। तो इस तरह से हम आ, किसी भी दुर्बल विद्युत अपघट्य की जो वियोजन की क्रिया है उसमें साम्यावस्था का अध्ययन कर सकते हैं। यहाँ पर हम एक बात और बता दें कि ये जो किसी भी आयन का आवेश होता है, किसी भी आयन के ऊपर जो आवेश होता है वह उसकी संयोजकता के बराबर होता है। साथ ही साथ जब किसी विद्युत अपघट्य के विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है जो कि अपने आयनों में टूटा हुआ है यानी कि आयनों में वियोजित है, तो हम जानते हैं कि जो धन आयन होते हैं वह ऋण इलेक्ट्रोड की तरफ यानी कि कैथोड की ओर गति करते हैं, जबकि जो ऋण आयन होते हैं वह धन इलेक्ट्रोड यानी कि एनोड की ओर गति करते हैं। और इस प्रकार से विद्युत अपघट्य में आयनों के एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रवाहित होने की वजह से आवेश का प्रवाह होने लगता है और इनमें विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। यहाँ पर हम ये बता दें कि जो विद्युत अपघट्य है उसका जितना भाग वियोजित होता है, जरूरी नहीं है कि पूरा का पूरा जो प्रबल विद्युत अपघट्य है उसमें उनका जो पूरे पदार्थ की मात्रा अपने आयनों में टूट जाती है, लेकिन जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं हम जानते हैं कि उनका शत प्रतिशत वियोजन नहीं होता है। तो दुर्बल विद्युत अपघट्यों में पदार्थ की जितनी मात्रा आयनों में टूटती है या वियोजित होती है उसे हम आयनन की मात्रा या वियोजन की मात्रा कहते हैं और इसे हम अल्फा के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। यानी कि यदि हम किसी पदार्थ की विद्युत अपघट्य की वियोजन की मात्रा ज्ञात करना चाहें तो वियोजन की मात्रा अल्फा ये बराबर होगी वियोजित अणुओं की संख्या बटे कुल अणुओं की संख्या, और इसके आधार पर हम किसी भी विद्युत अपघट्य की वियोजन की मात्रा ज्ञात कर सकते हैं।
यहाँ पर हम एक बात और बता दें कि किसी भी विद्युत अपघट्य को जब हम किसी विलायक में घोलते हैं तो उसके आयनित होने की क्षमता या उसकी वियोजन की मात्रा उस विलायक के परावैद्युतांक पर निर्भर करती है। परावैद्युतांक का मान जितना अधिक होता है, कोई विद्युत अपघट्य उतना अधिक टूटकर अपने आयनों में बंटता है और इस प्रकार से उसमें आयनों की मात्रा ज़्यादा होती है। यहाँ पर हम बता दें कि किसी भी जो परावैद्युतांक है वह किसी भी विलायक का एक महत्वपूर्ण गुण होता है और किसी भी विलायक के द्वारा ये वो गुण है जिसमें वो घोले गए विद्युत अपघट्य के परमाणुओं के बीच जो बंध होता है, स्थिर विद्युत आकर्षण बंध होता है, उसे कितने गुना कम कर देता है। यानी कि मान लीजिए यदि हम सोडियम क्लोराइड को लेते हैं और जल में विलय करते हैं तो जल एक ध्रुवीय विलायक है और इसके परावैद्युतांक का मान 80 होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम नमक को पानी में घोलेंगे तो नमक के जो सोडियम प्लस आयन और क्लोराइड नेगेटिव आयन के बीच जो स्थिर वैद्युत बंध होता है, उस बल को ये 80 गुना कमजोर कर देता है। अब आप समझ सकते हैं कि जब दोनों आयनों के बीच बंध कमजोर हो जाएगा तो वो आसानी से अपने आयनों में वियोजित हो जाएगा। यानी कि किसी भी विद्युत अपघट्य के वियोजन की मात्रा या आयनन विलायक के परावैद्युतांक पर भी निर्भर करती है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि जो विलायक का परावैद्युतांक होता है वह किसी भी विद्युत अपघट्य के में उपस्थित जो स्थिर वैद्युत आकर्षण बल है उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी कि परावैद्युतांक यदि अधिक है तो वो स्थिर वैद्युत आकर्षण बल को उतना ज़्यादा कमजोर कर देगा और इस तरह से जो भी विद्युत अपघट्य है बड़ी आसानी से अपने आयनों में टूट जाता है। यानी कि किसी भी विलायक के द्वारा विद्युत अपघट्य के आयनों के बीच उपस्थित आकर्षण बल को कम करने की क्षमता या कम करने की शक्ति को ही हम उस विलायक का परावैद्युतांक कहते हैं। यहाँ पर हम कई पदार्थ ले सकते हैं, जैसे कि यदि हम वायु लें तो इसका परावैद्युतांक एक होता है। इसी तरह से यदि हम जल लें तो इसका परावैद्युतांक का मान 80 होता है और इसीलिए कहा जाता है कि जल एक महत्वपूर्ण विलायक है या प्रबल विलायक है, क्योंकि यह इसके परावैद्युतांक का मान अधिक होने की वजह से ये बहुत सारे पदार्थों को अपने अंदर घोल लेता है। वास्तव में होता यह है कि जब हम किसी विद्युत अपघट्य को जल में घोलते हैं तो यह अपने आयनों में टूट जाते हैं और इसके फलस्वरूप चूंकि आयन में एक में धन आयन होता है जिस पर पॉजिटिव चार्ज है, दूसरा ऋण आयन है जिस पर नेगेटिव चार्ज है, और हम जानते हैं कि जल भी एक ध्रुवीय विलायक होता है। तो यहाँ पर ये जो जल है, अब धन आयन, अ, में जो सोडियम आयन होगा तो जल उसके चारों ओर अपने ऋणात्मक आयन यानी कि ऑक्सीजन की तरफ से उसे पूरी तरह से घेर लेगा। उसी तरह से जो क्लोराइड आयन है जो कि नेगेटिव आयन है तो उसके तरफ जल के अणु इस प्रकार से चारों ओर इकट्ठे हो जाएंगे जिसमें कि उनका धन आयन यानी कि proton H plus ion chloride आयनों की तरफ हो। तो इस प्रकार से हम देखें कि ये जो दोनों आयन हैं आप जल के द्वारा जलयोजित हो जाते हैं और एक दूसरे से पृथक रहते हैं और इस तरह से ये विलयन अवस्था में बने रहते हैं। तो इस प्रकार हम देखें कि जल के परावैद्युतांक की वजह से बहुत से विद्युत अपघट्य इसके अंतर्गत आयनित हो जाते हैं और शत प्रतिशत वियोजित हो जाते हैं। आइए अब हम अम्ल तथा क्षार की विभिन्न अभिधारणाओं को जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे आरेनियस की अवधारणा। अम्ल कौन होगा, क्षार कौन होगा, इससे संबंधित आरेनियस ने अपनी अवधारणा प्रस्तुत की। आरेनियस ने बताया कि जो अम्ल है, चूंकि जब हम इन्हें जल में विलय करते हैं तो यह टूट जाते हैं और H plus ion देते हैं। तो इसके आधार पर आरेनियस के अनुसार अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो जल में घुलकर H plus ion मुक्त करते हैं। जैसे कि HCl, HCl को जब हम जल में घोलते हैं तो यह H positive ion तथा Cl negative ion देता है। यानी कि चूंकि यह H plus ion दे रहा है, यानी कि प्रोटॉन का निष्कासन कर रहा है, इसलिए HCl एक अम्ल है। इसके प्रकार यहाँ पर हम फिर से कह दें कि जो अम्ल है आरेनियस के अनुसार ये भी दो प्रकार के होते हैं। एक तो होंगे प्रबल अम्ल और दूसरे होंगे दुर्बल अम्ल। प्रबल अम्ल वो होंगे जिनमें H plus ion त्यागने की क्षमता ज़्यादा होगी या उसकी H plus आयनों को निष्कासित करने की, त्यागने की अधिक प्रवृत्ति होती है, यानी कि जो ज़्यादा तेजी से H plus ion निष्कासित करते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि जो कि पूर्ण रूप से वियोजित हो जाते हैं। उदाहरण के लिए इसमें आ जाएंगे प्रबल अम्ल जैसे कि HCl, hydrochloric अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल इत्यादि। इसी प्रकार दुर्बल अम्ल वो होंगे जिनकी H positive ion या प्रोटॉन को त्यागने की प्रवृत्ति कम होती है। इसके अंतर्गत आएंगे जैसे कि कार्बोनिक अम्ल H2CO3 या फिर एसिटिक अम्ल या फिर हाइड्रोजन साइनाइड या फिर ऑक्सैलिक अम्ल इत्यादि।
इसके बाद हम बात करते हैं आरेनियस के क्षारकों की। आरेनियस ने बताया कि क्षारक वे पदार्थ होते हैं जो जल में विलय करने पर OH आयन, हाइड्रोक्सिल आयन देते हैं। अब यहाँ पर जैसे कि उदाहरण हम ले सकते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का। सोडियम हाइड्रोक्साइड को जब हम जल में घोलते हैं तो यह Na plus तथा OH माइनस आयन देते हैं। क्योंकि यह OH माइनस आयन हाइड्रोक्सिल आयन देता है, इसलिए आरेनियस के अनुसार यह क्षारक होगा। इसी तरह से जैसे कि हमने अम्ल में देखा कि कुछ अम्ल प्रबल होते हैं और कुछ दुर्बल, उसी तरह से क्षारक भी कुछ प्रबल होते हैं और कुछ दुर्बल। यदि हम प्रबल क्षारक लें तो प्रबल क्षारक वे पदार्थ होते हैं जो जिनकी OH आयन, OH माइनस आयन यानी कि हाइड्रोक्सिल आयन निष्कासित करने की अधिक प्रवृत्ति होती है। जैसे कि इसके अंतर्गत आ जाएंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड इत्यादि। इसी तरह से दुर्बल क्षारक वे पदार्थ होंगे जिनकी हाइड्रोक्सिल आयन निष्कासित करने की प्रवृत्ति कम होती है, जिसके अंतर्गत हम ले सकते हैं जैसे कि अमोनियम हाइड्रोक्साइड। यह एक दुर्बल क्षारक है क्योंकि यह बहुत ही कम मात्रा में या बहुत ही धीरे-धीरे वियोजित होता है और बहुत ही कम मात्रा में हाइड्रोक्सिल आयन देता है। तो इस तरह से आरेनियस के द्वारा बहुत से पदार्थों को जो कि विलयन में H plus ion देते थे अम्ल के रूप में परिभाषित किया गया, तथा बहुत से ऐसे पदार्थों को जो कि विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन देते थे उन्हें क्षारकों के रूप में परिभाषित किया गया। लेकिन हमारे पास अभी भी बहुत से ऐसे पदार्थ उपस्थित थे जिनमें कि H plus ion उपस्थित नहीं होते, यानी कि उनके प्रोटॉन निष्कासित करने की क्षमता नहीं होती। तो इस तरह से ऐसे पदार्थों को हम अम्ल के रूप में परिभाषित नहीं कर सकते थे, यानी कि आरेनियस की अम्ल क्षार की जो अवधारणा है उसकी कुछ सीमाएं भी थी। जैसे कि अम्ल व क्षारकों की व्याख्या केवल हम जलीय विलयन में कर सकते थे, यानी कि जब हम जलीय विलयन बनाएंगे तभी हमें H plus ion तथा हाइड्रोक्सिल आयन प्राप्त होंगे, और इस तरह से वे ही पदार्थ जब उनका जलीय विलयन बनेगा तभी हम उन्हें अम्ल या क्षार के रूप में परिभाषित कर सकते हैं या उनकी पहचान कर सकते हैं। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात ये थी कि इस अवधारणा के आधार पर हम केवल उन्हीं पदार्थों को अम्ल में परिभाषित कर सकते थे जो कि H plus ion देते हैं। कई से ऐसे पदार्थ हैं जो कि अम्ल के गुण प्रदर्शित करते हैं, यानी कि ये जब क्षार से क्रिया करते हैं और लवण बनाते हैं लेकिन उनमें H plus ion नहीं पाया जाता या वो विलयन में H plus ion नहीं देते। तो ऐसे पदार्थों को हम आरेनियस अवधारणा के आधार पर अम्ल के रूप में परिभाषित नहीं कर सकते। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर ले सकते हैं एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड, या फिर हम ले सकते हैं जिंक डाइक्लोराइड ZnCl2, या फिर कॉपर सल्फेट।
ये अम्लीय प्रवृत्ति दर्शाते हैं, लेकिन चूंकि इसमें हाइड्रोजन उपस्थित नहीं है इसलिए अपने जलीय विलयन में H plus ion नहीं देते। तो ऐसे पदार्थों की व्याख्या हम आरेनियम के आरेनियस के नियम के अनुसार नहीं कर सकते। इसी तरह से बहुत से ऐसे क्षारक हैं जो कि विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन नहीं देते, लेकिन ये क्षारीय गुण प्रदर्शित करते हैं। उदाहरण के लिए हम अमोनिया को ले सकते हैं। अमोनिया एक क्षारीय पदार्थ होता है क्योंकि जब इसी किसी अम्ल से क्रिया कराई जाती है तो यह लवण बनाता है, लेकिन चूंकि इसमें हाइड्रोक्सिल आयन नहीं है इसलिए यह जलीय विलयन में OH माइनस आयन नहीं देता और इसीलिए हम आरेनियस के अनुसार अमोनिया को क्षार के रूप में परिभाषित नहीं कर सकते।